तो हम डिस्कस करें Laplace transform of f t upon t. अगर कोई function f t upon t की फॉर्म है, यानी कि जिस फंक्शन के डिवाइड में टी दिखाई दे, ध्यान रखिए टी दिखाई दे, t square t cube root t, कुछ और पावर हो टी की तो नहीं लगेगा ये फार्मूला। तो इसके लिए हमें क्या करना है, जब भी हमें Laplace transform f t upon t type के किसी फंक्शन का निकालना है जिसके डिवाइड में टी है, तो सबसे पहले आपको टी वाली टर्म को छोड़ देना है और सबसे पहले बाकी बचा यानी कि एफ टी का लाप्लास निकाल लेना है। जिस जो टी डिवाइड में है उसको छोड़ देना है और बाकी का लाप्लास निकाल लेना है। मान लीजिए ये एफ पी आ गया, तो फार्मूला ये कहता है कि उस केस में एफ टी अपॉन टी का लाप्लास इज इक्वल टू होगा, ये जो आंसर आया एफ पी, इसमें पी को एक्स से रिप्लेस करेंगे और उसके बाद उसे इंटीग्रेशन कर देंगे पी टू इन्फिनेटिव लिमिट में, तो आपको लाप्लास मिल जाएगा। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, दो फंक्शन के laplace transform निकालना हो एफ टी अपॉन टी का, यानी कि ऐसे फंक्शन का जिसके डिवाइड में सिर्फ टी हो, तो आपको उसके लिए पहले टी वाली टर्म को छोड़ देना है, बाकी बचे का लाप्लास निकालना है। जैसे ही वो आंसर आ जाए तो अब ये लाप्लास अब एफ टी अपॉन टी निकालना है, तो जस्ट उसे पी से इन्फिनेटिव लिमिट में हम इंटीग्रेट कर देंगे। लिमिट में किसको, ये एफ पी जो आया उसमें पी को एक्स से रिप्लेस करते हुए। एक एग्जाम्पल डिस्कस करेंगे, आपको चीज़ें कुछ समझ में आएगी। Find Laplace transform of e to the power a t minus e to the power minus b t upon t. तो इसको करने के लिए हमसे पूछा गया लाप्लास ऑफ ई की power minus a t minus e की power minus b t upon t का। तो हमें देखकर समझ में आना चाहिए कि भैया ये एफ टी अपॉन टी की फॉर्म है, तो ये टी वाली टर्म को हमें छोड़ देना है फार्मूले के हिसाब से, और पहले बाकी का लाप्लास निकालना है, यानी कि ई की power minus a t minus e की पावर माइनस बी टी का लाप्लास। और अभी हमने ये फार्मूले डिस्कस किए थे, इसमें डिस्कस किया था कि अगर हमें laplace transform निकालना है, किसका Laplace Transform फाइंड आउट करना है ई की पावर ए टी का, तो ये फार्मूला होता है one upon p minus a. तो यहाँ पर हमें लाप्लास ई की पावर माइनस ए टी का निकालना है, तो ये हो जाएगा one upon p plus a, minus ऐसे ही इसका हो जाएगा one upon p plus b. ये हमारा एफ पी हो गया। तो जो हमने अभी फार्मूला डिस्कस किया कि लाप्लास ऑफ ई की power minus a t minus e की power minus b t upon t अगर निकालना है तो किसके इक्वल होगा, integral p to infinity f x d x. और ये कैसे, अब एफ एक्स कहाँ से मिलेगा भैया, ये टोटल क्या है एफ पी, और इसमें पी को एक्स से रिप्लेस कर देंगे तो एफ एक्स बन जाएगा। तो एफ एक्स की वैल्यू क्या बनेगी यहाँ पर, फिर पी को एक्स से रिप्लेस करें one upon x plus a minus one upon x plus b, और लिमिट हमारी पी से इन्फिनेटिव है ही। अब इसे इंटीग्रेट करते हैं भाई, integration one upon x plus a का क्या होगा भाई, याद रखिएगा कि वन अपॉन में कोई भी इंटीग्रेशन हो, मान लो ये वन अपॉन वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन करना है, तो वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन लॉग एक्स होता है। भाई ये ध्यान रखिए, कुछ भी वन अपॉन में हो तो आंसर हमेशा लॉग में नहीं करना इंटीग्रेशन का, हमेशा इंटीग्रेशन लॉग में तब आंसर आएगा जब नीचे वाले का डिफरेंशिएशन ऊपर बनेगा तो आंसर लॉग में आएगा। तो क्या ये नीचे वाले का डिफरेंशिएशन ऊपर बन रहा है? हाँ बन रहा है, इसका डिफरेंशिएशन वन होता है तो ये लॉग में आएगा answer x plus a minus, ऐसे ही इसका डिफरेंशिएशन ऊपर बन रहा है तो ये answer log x plus b आएगा इंटीग्रेशन। लिमिट पी से इन्फिनिटी। अब इसमें लिमिट रखने से पहले एक बार सोच लें, क्योंकि जैसे ही हम इस फॉर्म में इन्फिनेटिव रखेंगे, लिमिट रखेंगे अपर लिमिट इन्फिनेटिव एक्स की जगह पर, तो ये इन्फिनेटिव प्लस ए इन्फिनेटिव हो जाएगा और ये बनेगा लॉग इन्फिनेटिव। लॉग इन्फिनेटिव की वैल्यू इन्फिनेटिव होती है, ऐसे यहाँ पर भी इन्फिनेटिव बन जाएगा और इन्फिनेटिव माइनस इन्फिनेटिव आज तक नहीं पता, इनडिटरमिनेट फॉर्म है। तो इसके लिए पहले लिमिट ना रखें, पहले इसे सिंप्लीफाई करें। Log m minus log n की प्रॉपर्टी से क्या लिख सकते हैं, लॉग एम अपॉन एन, ठीक है, तो x plus a upon x plus b. अब इसमें लिमिट लगाने का प्रयास करेंगे, फिर से इन्फिनेटिव रखेंगे तो इन्फिनेटिव प्लस ए इन्फिनेटिव होता है, नीचे रखेंगे तो वो भी इन्फिनेटिव, तो इन्फिनेटिव बाय इन्फिनेटिव की फॉर्म बन जाएगी जो कि इनडिटरमिनेट फॉर्म है। तो इसलिए अभी ना रखें, इस इन्फिनेटिव बाय इन्फिनेटिव की फॉर्म को रिमूव करें। कैसे रिमूव करेंगे? इसे बचाने के लिए इन्फिनेटिव बाय इन्फिनेटिव ना बने उसके लिए जिस वजह से बन रहा है उसको वजह को कट ख़त्म कर देंगे। किसकी वजह से बन रहा है? एक्स की, तो ऊपर नीचे एक्स से डिवाइड कर दें, तो एक्स से डिवाइड करेंगे तो ये आएगा one plus a by x, नीचे डिवाइड करेंगे एक्स से तो one plus b by x. अब इसमें हम लिमिट रखने का प्रयास करते हैं, एक बार अपर लिमिट इन्फिनेटिव रखते हैं इसमें, तो क्या आएगा, log one plus a upon infinitive हो जाएगा zero, one plus b upon infinitive कितना हो जाएगा zero, minus log one plus a by x, one plus b by x is equal to ये बनेगा लॉग वन, लॉग वन की वैल्यू जीरो होती है, माइनस इसको एलसीएम लेंगे तो वापस ये log x plus a upon x plus b बन जाएगा। सॉरी लिमिट इसमें भी लोअर रखी थी तो ये पी आएगा, एक्स की जगह पे पी रखा था तो p plus a upon p plus b. तो आंसर हमारा बनता है minus log p plus a upon p plus b. आप चाहें तो इसे लॉग की प्रॉपर्टी से माइनस वन इंटू में इसे पावर में ले जाकर लिख सकते हैं p plus a upon p plus b की पावर माइनस वन, या इसे हम log of p plus b upon p plus a भी लिख सकते हैं। ये इसका आंसर हो जाएगा। तो मेथड आपको समझ में आया होगा। एक और यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा गया है find the Laplace transform of one minus cos t upon t square, यानी कि हमें लाप्लास निकालना है one minus cos t upon t square. But मैंने अभी आपको बताया ये जो फार्मूला ऊपर डिस्कस किया था वो तब एप्लीकेबल नहीं है जब जब तक एप्लीकेबल है जब तक अपॉन में टी ऊपर, तो ये तो टी स्क्वायर हो गया, तो इसे हम क्या लिख सकते हैं one minus cos t upon t upon t लिख लेते हैं। तो अब ये एफ टी अपॉन टी की फॉर्म हो गई, और उसके अकॉर्डिंग हमने क्या पढ़ा कि ये अपॉन में एक टी सी टी है तो इसे छोड़ देंगे, पहले बाकी का लाप्लास निकालेंगे। यानी कि अब हमारा क्वेश्चन में हमें ज़रूरत पड़ने वाली है पहले one minus cos t upon t के लाप्लास की।
अब इसको फाइंड आउट करने के लिए, इसको अगर हमें फाइंड आउट करना है तो अभी बताया एफ टी अपॉन टी की फॉर्म है तो नीचे वाले टी को छोड़ देंगे, पहले ऊपर वाले का लाप्लास निकालेंगे। यानी कि शुरुआत हमें करनी है क्वेश्चन में Laplace of one minus cos t से, और वन का लाप्लास अभी फार्मूला पढ़ा था one upon p, cos t का लाप्लास होता है p upon p square plus one, तो ये हमारा एफ पी आ गया। अब अगर हम Laplace of one minus cos t upon t निकालना चाह रहे हैं, अब हम रिवर्स चल रहे हैं, अब इसके ये निकालने के बाद ये निकालेंगे और ये निकालने के बाद ये निकालेंगे। तो अब इस ये निकाल लिया है हमने Laplace one minus cos t, अब Laplace one minus cos t upon t निकालेंगे। तो अभी डिस्कस किया था कि F P F T upon T की फॉर्म है, तो लाप्लास निकालने के लिए फार्मूला क्या है, P to infinitive f x d x. तो P to infinitive f x चाहिए तो इसके लिए क्या करना होगा, पी की जगह पर एक्स डाल देंगे, पी को एक्स से रिप्लेस करेंगे तो क्या आएगा, one upon x minus x upon x square plus one d x. इसको इंटीग्रेट कर देंगे भाई। तो इंटीग्रेट करने में आप लोगों को मैंने अभी बताया, अगर नीचे का डिफरेंशिएशन ऊपर बनेगा तभी इंटीग्रेशन को लॉग में लिखते हैं। तो x का डिफरेंशिएशन ऊपर नीचे वाले का ऊपर बन रहा है वन, तो ये आंसर लॉग में हो सक हो जाएगा। नीचे यहाँ पर ये जो टर्म है इसका डिफरेंशिएशन ऊपर नहीं बन रहा है, इसका डिफरेंशिएशन होगा टू एक्स और ऊपर है एक्स, तो हम टू से इंटू और टू से डिवाइड अगर कर दें तो अब नीचे वाली टर्म का डिफरेंशिएशन ऊपर बन रहा है तो इसका इंटीग्रेशन लॉग में अब आ सकता है। तो ये वन अपॉन एक्स का लिख लिया integration log x minus one by two ये एज it is, और इतने हिस्से में नीचे का डिफरेंशिएशन ऊपर बन रहा है तो ये आ जाएगा log of x square plus one, और लिमिट है हमारी पी से इन्फिनिटी। इसको हम लॉग की प्रॉपर्टी से log x upon root of x square plus one लिख सकते हैं, क्योंकि ये पावर वन बाई टू ऊपर चली जाएगी और लॉग एम माइनस एन से log m minus log n से लॉग एम अपॉन एन लिख लेंगे, तो ये हमारी वैल्यू आ जाएगी। अब इसमें लिमिट रखेंगे तो इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी की फॉर्म बन रही है, उससे बचने के लिए हम ऊपर नीचे एक्स से डिवाइड कर देते हैं। एक्स से डिवाइड किया यहाँ वन आएगा, नीचे एक्स से डिवाइड किया तो अंडर रूट के अंदर जाकर एक्स स्क्वायर से डिवाइड होगा, यानी कि one plus one upon x square आएगा। अब लिमिट इसमें रखते हैं, एक बार एक्स की जगह पर इन्फिनिटी रखेंगे तो कितना आएगा, log one upon root of one plus one upon infinity का स्क्वायर, यानी कि वन अपॉन इन्फिनिटी जीरो हो जाएगा, और माइनस अब पी रखेंगे तो क्या आएगा, log of one upon root of one plus one upon p square. ठीक है स्टूडेंट, इसको अब हम लॉग वन को देखें तो ये तो जीरो होता है, माइनस ये वैल्यू सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या आएगा, p upon root of p square plus one. तो ये हमारा आंसर बनता है नहीं। यहाँ से इसे हम माइनस वन को पावर में ले जाएं तो ये हमारा बन जाएगा log of root p square plus one upon p, ये वैल्यू हमारी बन जाती है। ये किसका लाप्लास आया, Laplace of one minus cos t upon t का। पर क्वेश्चन में किसका पूछा था, one minus cos t upon t square का, यानी कि अब हमने ये निकाल लिया है, इसे अगर हम जी पी बोलते हैं। तो हमें रिक्वायरमेंट है Laplace of one minus cos t upon t square की। तो अब हम इसमें फिर से एफ टी अपॉन टी का फार्मूला लगाएंगे। तो हमें लाप्लास निकालना है one minus cos t upon t square का। तो इसे हम लिख क्या लिख रहे थे, one minus cos t upon t और टोटल के डिवाइड में टी। तो ये एफ टी अपॉन टी की फॉर्म बन गई। अब इसके लिए हमने क्या पढ़ा था कि सबसे पहले ऊपर वाले का लाप्लास निकालेंगे, वो हम निकाल चुके हैं। तो इस ये किसके इक्वल होगा फिर, ये इक्वल होता है, अभी पढ़ा था P to infinitive f x, f की जगह पर अब हमने जी माना है इसके लाप्लास को, तो जी एक्स डी एक्स। अभी हमने सॉल्व करा था जी पी किसके बराबर है, G P is equal to हमारा आया है। अब ये हमारी वैल्यू आ चुकी है। यहाँ पर हमने बस जी पी ये जो आया था इसमें पी को एक्स से रिप्लेस किया, तो यहाँ पर ये वैल्यू आ गई हमारी है। और इसको इंटीग्रेट करना है। इंटीग्रेट करने के लिए आप देख सकते हैं कि ये आसानी से सॉल्व करना है, और आसानी से तब सॉल्व होगा जब अंडर रूट हट जाए। और अंडर रूट हटने के लिए कुछ ऐसा सब्स्टिट्यूशन लें जिससे कि ये आसानी से अंडर रूट हट जाए, यानी कि वैल्यू स्क्वायर में हो। तो अगर मैं एक्स को एक्स को हाँ एक अगर मैं यहाँ एक्स को रिप्लेस कर देता हूँ, किससे, एक्स को रिप्लेस कर देता हूँ। अच्छा, हम इसे इंटीग्रेट एक तरीके से करते हैं। ट्वेल्थ में हमने पढ़ा है कि अगर लॉग वाला कोई भी integral है या टेन इनवर्स का फंक्शन है तो उसका integral करने के लिए इनटू में एक फंक्शन ले लेते हैं और इंटीग्रेशन बाय पार्ट लगा लेते हैं। तो एक वन ले लिया और ये फर्स्ट फंक्शन और ये second function. Integration by part का फार्मूला फर्स्ट इंटू सेकंड का इंटीग्रेशन क्या होता है, वही इंटीग्रेशन होता है फर्स्ट फंक्शन सेकंड का इंटीग्रेशन माइनस फर्स्ट का डिफरेंशिएशन इंटू सेकंड का इंटीग्रेशन और फिर टोटल का इंटीग्रेशन। ये फार्मूला पड़ा है तो वो लगा देंगे। पहले हम पी टू इन्फिनेटिव इसमें वन बाई टू पावर हम आगे लिख लेते हैं। इसे हम ऐसे लिख सकते हैं root of x square plus one upon x square, same value बनेगी। अब इसमें से power whole one by two है उसे लॉग की प्रॉपर्टी से आगे लिख लेते हैं, तो ये आ जाएगा one by two P to infinitive log x square plus one upon x square. इसका इंटीग्रेशन करना है, यानी कि किसका करना है, one by two log P to infinitive log x square plus one upon x d x, x square d x. ठीक है, अब इसमें लॉग वाले integral को सॉल्व करने के लिए अभी हमने डिस्कस किया, इनटू में एक फंक्शन ले लेते हैं वन, अब ये फार्मूला लगा देंगे, इसे फर्स्ट लेंगे और इसे सेकंड, और आईलेट वाले फार्मूले से इसे फर्स्ट ले इसे सेकंड, तो इसके अकॉर्डिंग इंटीग्रेट करेंगे। पहले first function as it is, second का इंटीग्रेशन वन का कितना होगा एक्स माइनस फर्स्ट का डिफरेंशिएशन, यानी कि इसका लॉग इसका डिफरेंशिएशन, इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो क्या आएगा, लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन वन अपॉन एक्स, तो ये हो जाएगा x square upon x square plus one into फिर इसका डिफरेंशिएशन आएगा, इसका करेंगे तो x square plus one as it is, into two x minus फिर x square as it is और इसका differentiation two x upon x square plus one का होल स्क्वायर, ठीक है। फिर नेक्स्ट फिर आएगा इंटू एक्स का वन का इंटीग्रेशन एक्स और देन फिर पूरे का इंटीग्रेशन, और लिमिट हमारी पी से इन्फिनिटिव रहेगी, is equal to one by two, ये बना x log x square plus one upon x square minus यहाँ से x square upon x square plus one, तो ये था। इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो यहाँ पर ये टू एक्स क्यूब बनेगा और ये भी टू एक्स क्यूब, दोनों कैंसिल, बाकी क्या बचा one upon two x upon x square plus one का होल स्क्वायर, ठीक है स्टूडेंट, और इनटू में एक एक्स ये बना है, तो ये वैल्यू हमारी आ जाएगी और लिमिट रहेगी पी से इन्फिनेटिव तक। इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करेंगे हम अगर, हाँ यहाँ पर हम डिफरेंशिएशन कर रहे थे तो ये हमारा एक्स स्क्वायर का स्क्वायर आएगा, यानी कि एक्स की पावर फोर, ये बनेगा एक्स की पावर फोर, ठीक है स्टूडेंट। तो यहाँ से हम देख सकते हैं एक्स की पावर फोर में से ये एक्स है, ये एक्स स्क्वायर और ये हमारा सब कैंसिल आउट होगा, एक्स की पावर फोर कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है स्टूडेंट। तो ये इंटीग्रेशन हमारा बनेगा one by two x log x square plus one by x square minus, यहाँ से ये कैंसिल आउट होकर सिर्फ क्या बचेगा हमारा एक्स की पावर फोर कैंसिल आउट हो गया, टू कांस्टेंट बाहर करा तो ये बनेगा हमारा d x upon x square plus one. Limit हमारी है पी से इन्फिनेटिव। तो अब इसमें हम लिमिट रख देते हैं तो हमारा आंसर आ जाएगा वन बाई टू। जब इसमें इन्फिनेटिव रखेंगे तो इन्फिनेटिव और ये भी इन्फिनेटिव बनेगा, तो इसको डिवाइड कर लेंगे इन्फिनेटिव और इन्फिनेटिव से बचने के लिए एक्स स्क्वायर से, तो आपका ये लॉग वन बन जाएगा और सॉल्व करके फिर ये जीरो हो जाएगा। फिर माइनस जब अपर लिमिट पी रखेंगे तो यहाँ कितना आएगा p into log p square plus one upon p square. फिर इसका इंटीग्रेशन हमने किया, ये x log x square plus one upon x square minus two, ये बनेगा टेन इनवर्स एक्स, और लिमिट हम इसमें रखेंगे टेन इनवर्स एक्स में तो माइनस टू टेन इनवर्स, एक बार इन्फिनेटिव रखेंगे फिर प्लस लोअर लिमिट रखेंगे तो टू टेन इनवर्स पी। ये सिंप्लीफाई करके हमारी value one by two minus p log of p square plus one upon p square minus two common ले लेते हैं अगर, तो ये बना हमारा tan inverse x infinitive minus tan inverse p.
Is equal to one by two minus P log of P square plus one upon P square minus two, और ये टेन इनवर्स इन्फिनिटी होगा pi by two minus tan inverse P ये रह जाएगा। और हमने आइडेंटिटी पढ़ी है ट्वेल्थ क्लास में, tan inverse x plus tan in cot inverse x is equal to pi by two, तो pi by two minus tan inverse cot inverse हो जाएगा। तो इसे हम लिख सकते हैं minus P log of P square plus one upon P square और माइनस टू, इसको हम लिख सकते हैं कॉट इनवर्स पी। ठीक है स्टूडेंट, तो ये हमारा यहाँ पर आंसर बन जाएगा। तो फाइनल आंसर हमारा ये आ जाएगा। इस तरीके से आप लोगों को क्वेश्चन सिंप्लीफाई करना है। आज ये फार्मूला आप हम लोगों ने डिस्कस किया है, तो इससे रिलेटेड आज ही क्वेश्चन कर लेंगे तो ये आपका माइंड में सेट हो जाएगा। तो ये कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस हैं। Question one, Laplace of sine A t upon t, answer भी है Laplace of. Question number two, Laplace of sine three t into cos t upon t, और question number three, Laplace of cos A t minus cos B t upon t. तो ये आप कर लेंगे तो आपके माइंड में ये सेट हो जाएंगे फार्मूले। अब इसमें हमें laplace transform सॉल्व करना है। Laplace transform of integral, next formula हम डिस्कस करेंगे। अगर कोई भी हमें integral दिया हुआ है जिसकी लिमिट जीरो से टी हो और किसी फंक्शन का हमें laplace transform निकालना हो, तो जो भी फंक्शन है उसका हमें integral का laplace transform निकालना है। तो फार्मूला कहता है कि integral की लिमिट अगर जीरो से टी है तो ये फार्मूला अप्लाई होगा। तो सबसे पहले आप लोगों को इस फार्मूले के अकॉर्डिंग क्या करना है कि जो अंदर वाली टर्म है, जो एफ एक्स है, पहले इसका लाप्लास, या ऐसे समझे फार्मूले में लाप्लास integral जीरो से टी लिमिट में एफ एक्स डी एक्स का निकालना है, तो integral हट जाएगा, इसकी जगह पर वन अपॉन पी, और ये लाप्लास अंदर वाले फंक्शन का आ जाएगा, यानी कि एफ टी का integral, बस एक्स को टी से रिप्लेस करना। तो ये फार्मूला आपको दिमाग में रखना है क्वेश्चन करते समय। क्या फिर से रिपीट कर रहा हूँ, जब भी लाप्लास निकालना हो integral जीरो से T F x d x का integral हो, ऐसे फंक्शन का लाप्लास निकालना हो जिसमें integral का साइन हो, और उसके लिए लिमिट भी जीरो से टी होनी चाहिए। तो क्या करना होगा कि एक integral है उसे हटा देंगे, वन अपॉन पी आ जाएगा उसकी जगह पर, और फिर अंदर जो फंक्शन है उसका लाप्लास इंटू में कर देंगे। एक एग्जाम्पल करेंगे तो आपको बातें समझ में आएंगी। मान लो इसमें ये कहता है इवेल्युएट integral वो Laplace of integral zero to t sine t upon t d t. तो ये क्वेश्चन हमें अगर सॉल्व करना है तो सबसे पहले फार्मूले के according Laplace of integral zero to t sine t upon t d t चाहिए।
तो अभी डिस्कस किया फार्मूले के हिसाब से एक integral पहला आगे वाला जो integral है यानी कि जीरो से टी वो हटकर वन अपॉन पी आएगा और अंदर वाले फंक्शन का लाप्लास आ जाएगा, यानी कि Laplace of sine t upon t. यानी कि अगर हमें ये वैल्यू चाहिए तो अब ये Laplace of sine t upon t पता हो तो वन अपॉन पी से इंटू करके आंसर आ जाएगा। यानी कि नेक्स्ट क्वेश्चन मॉडिफाई होकर हमारा चलता है, अब हमें ये वैल्यू निकालनी है और इसमें देखकर पता लग रहा है अपॉन में टी आ रहा है तो एफ टी अपॉन टी वाला फार्मूला लगेगा जो अभी डिस्कस किया था। उसके अकॉर्डिंग हमने क्या किया था डिस्कस की टी वाली टर्म को छोड़ देंगे, बाकी का पहले लाप्लास निकालेंगे, यानी कि लाप्लास किसका निकालेंगे, साइन टी का। और साइन ए टी का लाप्लास का फार्मूला हम पढ़ चुके हैं, क्या होता है, a upon p square plus a square, और ए की प्लेस पर यहाँ वन है तो ये आ जाएगा one upon p square plus one. तो ये जो वैल्यू आई अगर एफ पी है तो फार्मूला हमने डिस्कस किया था कि एफ टी अपॉन टी का लाप्लास निकालना है, जैसे ये साइन टी अपॉन टी का, तो फार्मूला क्या पढ़ा था, ये इक्वल होता है integral p to infinity f x d x. Integral p to infinity f x कहाँ से आएगा भैया, ये हमारा एफ पी है तो पी को जस्ट एक्स से रिप्लेस कर देंगे तो एफ एक्स आ जाएगा। तो पी को एक्स से रिप्लेस करेंगे कितना आएगा, f x is equal to one upon x square plus one. अब इसको इंटीग्रेट करते हैं, इसका फार्मूला हम जानते ही हैं, इसे लॉग में ना लिखें, फिर से बता रहा हूँ, नीचे वाले टर्म का डिफरेंशिएशन ऊपर बनेगा तो लॉग में होता है, तो इसका डिफरेंशिएशन टू एक्स ऊपर नहीं है तो ये आंसर लॉग में integral नहीं लिखना है। ये फार्मूला ही होता है सीधा सीधा टेन इनवर्स एक्स इसका इंटीग्रेशन, और लिमिट हमारे पी से इन्फिनेटिव। इसमें एक बार अपर लिमिट रखेंगे तो tan inverse infinity minus lower limit रखेंगे तो टेन इनवर्स पी, सॉल्व करके आंसर बनता है pi by two minus tan inverse p, और pi by two minus tan inverse p को हम क्या लिख सकते हैं, कॉट इनवर्स पी। तो ये वैल्यू आ जाती है हमारी Laplace of sine t upon t. But question ये नहीं था, क्वेश्चन तो integral का इसका लाप्लास पूछ रहा था और इसके लिए हमें ज़रूरत थी इसलिए निकाला। अब इसको यूज़ कर लेंगे इसमें यूजिंग इन वन, तो वन हमारा था Laplace of integral zero to t sine t upon t d t, ये पूछा गया था। तो इसे हमने फार्मूले से इक्वेशन वन से one upon p Laplace of sine t upon t लिखा था और इसमें Laplace of sine t upon t की वैल्यू आ चुकी है कॉट इनवर्स पी, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट, एक अच्छा सा क्वेश्चन और देख लेते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन में कहता है find the Laplace transform of e की power minus forty into integral zero to t t sine three t, इसका लाप्लास निकालना है। यानी कि लाप्लास पूछ रहा है वो ई की power minus forty into integral zero to t t sine three t d t. तो ये देखकर आपको समझ में आना चाहिए कि जिस फंक्शन का लाप्लास निकालना है वो दो की प्रोडक्ट से बना है और उसमें भी एक टर्म ई की पावर वाली है। तो हमने उसके लिए पढ़ा था जब भी ई की पावर वाली टर्म इंटू में हो तो first shifting theorem लगेगी और उसके लिए ई की पावर वाली टर्म को छोड़कर पहले बाकी का लाप्लास निकाल लेते हैं। यानी कि लाप्लास पहले किसका सॉल्व करेंगे, integral zero to t t sine three t का। ठीक है स्टूडेंट, अब इसमें भी हमने अभी डिस्कस किया कि जब integral का लाप्लास निकालना है जिसकी लिमिट जीरो से टी हो तो फार्मूला लगता है integral की जगह पर आ जाएगा वन अपॉन पी और ये लाप्लास अंदर चला जाएगा, यानी कि लाप्लास आएगा टी साइन थ्री टी का। ठीक है स्टूडेंट, अब इसका लाप्लास निकालने के लिए हमें टी साइन थ्री टी का लाप्लास निकालने के लिए टी दो की प्रोडक्ट वाला फार्मूला लगाना पड़ेगा, अभी डिस्कस किया था, जिसमें से एक टी की पावर वाली टर्म हो तो टी की पावर वाली टर्म को छोड़ देते हैं, पहले बा, बाकी का लाप्लास निकालेंगे, यानी कि Laplace of sine three t का। और Laplace of sine a t का फार्मूला हम जानते हैं क्या होता है, a upon p square plus a square. और ए टी से कंपेयर करें, ए की जगह पर थ्री है तो ये आएगा three square three upon p square plus nine. ठीक है स्टूडेंट, ये एफ पी आ गया। तो हमने फार्मूला डिस्कस किया था अभी कि t into sine three t का लाप्लास निकालना है जैसे, तो ये इक्वल होगा जितनी टी की पावर कितनी है वन, तो माइनस वन की power one into one time derivative of f p. जितनी टी की पावर उतनी ही टाइम डेरिवेटिव होगा, उतनी ही माइनस वन की पावर आएगी। तो ये minus d upon d p of क्या आ जाएगा, three upon p square plus nine. इसको डिफरेंशिएट करेंगे स्टूडेंट तो हमारा कितना आ जाएगा, minus six p upon p square plus nine का होल स्क्वायर। ये वैल्यू हमारे पास आ जाएगी। ठीक है स्टूडेंट, अब इसमें ये वैल्यू आ गई Laplace of t into minus E plus, ये वैल्यू हमारे पास Laplace of t sine three t की आ गई। अब इसको यूज़ कर लेते हैं वन में, तो यूजिंग इन वन, तो जैसे ही हम वन में यूज़ करेंगे तो लाप्लास ऑफ हमें क्या मिल जाएगा, जीरो से t t sine three t d t किसके इक्वल आएगा, वन अपॉन पी, और इसकी वैल्यू हम यहाँ पर यूज़ कर लेते हैं कितना है, six p upon p square plus one का नाइन का होल स्क्वायर, यानी कि ये Laplace of zero to t into t sine three t की वैल्यू हमें मिल चुकी है कितना, six upon p square plus nine का होल स्क्वायर। अब स्टूडेंट हमें क्वेश्चन ये नहीं पूछ रहा था, क्वेश्चन पूछ रहा था ये ई की पावर माइनस फोर्टी इंटू का लाप्लास, तो बाय first shifting theorem लगा देंगे। First shifting theorem क्या कहती है, first shifting theorem कि अगर हमें लाप्लास फाइंड करना है ई की पावर माइन की टर्म और कोई integral, जैसे कोई भी फंक्शन, जैसे ये है t sine three t d t, तो हमने क्या पढ़ा था, पहले ई की पावर वाले टर्म को छोड़ देंगे, बाकी का लाप्लास निकालेंगे, वो निकाल लिया। और इसी में पी, अगर इसको एफ पी बोल रहे हैं, इसको क्या बोल रहे हैं एफ पी, तो इसे जी पी बोल देते हैं, चलो क्योंकि एफ पी ऊपर बोला हुआ है, इसको जी पी बोल रहे हैं, तो शिफ्टिंग थ्योरम के अकॉर्डिंग integral की वैल्यू की जी पी माइनस ए, ए कहाँ से डिसाइड होगा, ई की पावर से, और ई की पावर में कितना माइनस फोर, तो ये प्लस फोर हो जाएगा क्योंकि पी माइनस ए होता है, ऑलरेडी ए में माइनस है, तो ये जी पी प्लस फोर हो जाएगा। यानी कि आंसर चाहिए तो बस आपको ये जो जी पी आया इसमें पी को किससे रिप्लेस करना होगा, पी प्लस फोर से, क्योंकि G P plus four answer है। तो ये आ जाएगा six upon p plus four का होल स्क्वायर plus nine का होल स्क्वायर। इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो आंसर आएगा हमारा p square plus eight p plus twenty five का होल स्क्वायर। ये आपका फाइनल आंसर। तो स्टूडेंट इस तरीके से हमने एफ टी अपॉन टी फार्मूले से रिलेटेड क्वेश्चन डिस्कस किए। अभी कुछ और क्वेश्चंस होमवर्क में प्रैक्टिस के लिए दे रहा हूँ, आपको ट्राई करना। तो ये क्वेश्चंस हैं होमवर्क के लिए। Evaluate Laplace transform of integral zero to t t sine t d t, ये इसका आंसर है। Second question, find the Laplace transform of e power t integral zero to t t sine t d t, ये सेकंड क्वेश्चन इसका आंसर है। और ऐसे ये थर्ड क्वेश्चन है, इसका आंसर ये। तो आपको ये क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेने हैं, आज ही कर लेंगे प्रैक्टिस तो आपके माइंड में सेट हो जाएंगे। साथ ही इसके साथ कुछ समझते के साथ ही ये क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लीजिए। अब हम डिस्कस करेंगे value of integral zero to infinity using Laplace transform, यानी कि ऐसे integral की वैल्यू सॉल्व करना जिनकी लिमिट जीरो से इन्फिनिटी हो, उनको हम Laplace Transform की हेल्प से कैसे सॉल्व करते हैं। एग्जाम्पल के थ्रू इस बात को हम समझेंगे। क्वेश्चन करना कैसे है, यहाँ पर एक क्वेश्चन है हमारे पास, यूजिंग Laplace Transform इवेल्युएट, ये integral हमें सॉल्व करने हैं। तीन पार्ट है क्वेश्चन के। तो जैसे कि हम पहले वाले तीन क्वेश्चन है, मतलब पहले वाले क्वेश्चन को करते हैं। तो पहले क्वेश्चन में कहा गया है integral जीरो से इन्फिनिटी ई की पावर माइनस टी माइनस ई की power minus two t upon t, ये integral हमें सॉल्व करना है यूजिंग Laplace Transform. तो सॉल्व करने के लिए यूजिंग Laplace Transform कहा गया है, तो आपको एक बात ध्यान रखनी है कि आपको क्वेश्चन Laplace Transform की हेल्प से ही करना है, यानी कि integral फाइंड करने को कहा है तो integral नहीं निकालना है, आपको टोटल integral के अंदर जो फंक्शन है उसका लाप्लास निकाल देना है। तो यहाँ पर हम क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे लाप्लास ऑफ ई की पावर टी माइनस ई की power minus two t upon t के लाप्लास से, ये लाप्लास सॉल्व करेंगे। पर इसको सॉल्व करने के लिए हमने पढ़ा था ये एफ टी अपॉन टी की फॉर्म में, तो हमने पढ़ा था कि क्या करना होता है, पहले टी वाली टर्म को छोड़ देते हैं, बाकी का लाप्लास, यानी कि क्वेश्चन शुरू होगा लाप्लास ऑफ ई की power minus t into e की पावर माइनस टू टी को फाइंड करने से। अब इसके लिए हमने फार्मूला पढ़ा था लाप्लास ई की पावर ए टी का क्या फार्मूला होता है, one upon p minus a. A की जगह पर यहाँ माइनस वन है तो ये आ जाएगा one upon p plus one, इसमें one upon p plus two आ जाएगा। अगर इसे हम एफ पी बोलते हैं तो हमने फार्मूला पढ़ा था कि ई की एफ टी अपॉन टी का लाप्लास, यानी कि ऐसा फंक्शन जिसके अपॉन में टी हो, तो इसके अपॉन में टी है, उसका लाप्लास निकालना है तो फार्मूला क्या था, integral p to infinity f x d x. तो ये हमारा एफ पी था, इसमें हम पी को एक्स से रिप्लेस कर देंगे तो एफ एक्स निकल आएगा। तो ये आएगा one upon x plus one minus one upon x plus two. अब इसको इंटीग्रेट करेंगे तो यहाँ पर मैंने आपको बार बार बताया integral लॉग में लिखने से पहले चेक कर लें कि, कि क्या नीचे का डिफरेंशियल ऊपर बन रहा है, बन रहा है, इसका डिफरेंशियल वन बन रहा है, तो इसको हम लॉग में लिखेंगे आंसर। ऐसे इसका भी log of x plus two.
अब इसमें हम log m upon n property लगा देते हैं। Log m minus log n क्या होता है, लॉग एम अपॉन एन, इसे हम लिख सकते हैं log x plus one upon x plus two. अब इसमें हम लिमिट रखेंगे तो अगर इन्फिनेटिव रखेंगे तो इन्फिनेटिव बाय इन्फिनिटी की फॉर्म बन जाएगी, इसलिए हम ऊपर नीचे एक्स से डिवाइड कर देते हैं, न्यूमरेटर में भी डिनोमिनेटर में भी, तो ये हमारी वैल्यू ये बन जाएगी। अब इसके बाद अब हम लिमिट रखते हैं, एक बार अपर लिमिट रखेंगे तो ये आएगा log one plus one upon infinity zero हो जाएगा, one plus two upon infinity zero हो जाएगा। फिर पी रखेंगे तो log of one plus one upon p upon one plus two upon p, यहाँ पर लॉग वन ये बनेगा और लॉग वन की वैल्यू जीरो होती है। इसको एलसीएम लेंगे तो ये आएगा p plus one upon p plus two. It means हमारे लाप्लास ऑफ ई की पावर माइनस टी माइनस ई की power minus two t by t की वैल्यू कितनी सॉल्व करके आ जाती है, minus log p plus one upon p plus two. अब समस्या क्या है, क्वेश्चन में लाप्लास नहीं पूछा गया, क्वेश्चन में क्या पूछा गया, इसका Integral पूछा गया है। तो हम लाप्लास की डेफिनेशन से, अब ये जो लाप्लास आया है हम जानते हैं लाप्लास ऑफ f(t को हम Integral में भी लिख सकते हैं। किसी फंक्शन के लाप्लास को लाप्लास f(t का वेल फार्मूला क्या होता है, Integral जीरो से इन्फिनेटिव ई की power minus p t f t d t. यानी कि कोई फंक्शन लाप्लास में है तो उसे हम Integral में लिखेंगे, वो function f t into e की पावर माइनस पी टी का Integral जीरो से इन्फिनेटिव। तो ऐसे ही ये लाप्लास में है तो इसे क्या लिखेंगे, जीरो से इन्फिनेटिव इंटीग्रेशन ई की power minus p t into ये फंक्शन ई की पावर माइनस टी माइनस ई की power minus two t by t d t, और is equal to में इसकी वैल्यू है log of p plus one upon p plus two. यानी कि हमने जो लाप्लास निकाला है वो वास्तविकता में अपने आप में ये Integral निकल कर आ गया, और क्वेश्चन में ये Integral पूछा गया है। तो इस Integral और इस वाले Integral दोनों में, इस Integral और इस Integral में क्या डिफरेंस है, जो हमें सॉल्व फाइंड करना है और जो निकल कर आया, ये निकल कर आया और ये फाइंड करना है। तो इसमें अंतर यह है, यहाँ पर इंटू में वन आ रहा है और यहाँ पर इंटू में ई की पावर माइनस पी टी आ रहा है, तो यानी कि ये वन बनाना होगा। उसके लिए क्या होना चाहिए, ये वन बनाने के लिए पी की वैल्यू क्या रख दें, पी तो पैरामीटर है कुछ भी हो सकता है, तो पी को अगर हम जीरो रखते हैं दोनों तरफ तो ये आ जाएगा जीरो से इन्फिनेटिव ई की पावर जीरो वन हो जाएगा, की पावर माइनस टी की power minus two t upon t d t, और यहाँ रखेंगे तो माइनस वन रख जीरो रखने पर ये वन बाय टू आ जाएगा। या इसे हम माइनस लॉग टू की पावर माइनस वन लिख सकते हैं, लॉग की प्रॉपर्टी से माइनस वन आगे आ जाएगा तो आंसर लॉग टू आ जाएगा, ये आपका आंसर हो जाएगा। अब अगर हम सेकंड वाले पार्ट को देखें तो इसमें पूछा गया Integral जीरो से इन्फिनेटिव लिमिट में e to the power minus t into sine t by t का। तो अभी डिस्कस किया, अगर Integral पूछ रहा है यूजिंग Laplace Transform तो इसका Integral नहीं निकालना, आपको लाप्लास निकालना। तो इस टोटल का लाप्लास निकालेंगे, बट इस टोटल में भी हम इसको न छोड़ देंगे क्योंकि ये ई की पावर टी टोटल के इनटू में है। अगर फंक्शन के पूरे के इनटू में है तो उस ई की पावर को छोड़ देंगे क्योंकि वो तो हम पी की वैल्यू रखकर बना लेंगे, तो इसको छोड़कर बाकी का लाप्लास निकालेंगे। यानी कि क्वेश्चन अब मॉडिफाई होता है, हमें Laplace of sine t upon t निकालना होगा, और उसके लिए हमने पढ़ा कि जिस फंक्शन के अपॉन में टी है तो एफ टी अपॉन टी फार्मूले से पहले टी को छोड़ देंगे, बाकी का लाप्लास निकालेंगे यानी कि लाप्लास ऑफ साइन टी। तो लाप्लास ऑफ साइन टी के लिए हम फार्मूला लगाएंगे, साइन ए टी की लाप्लास का क्या होता है, a upon P square plus a square. A की जगह पर हम देख रहे हैं वन है तो ये होगा one upon P square plus one, ये एफ पी हो गया। अब लाप्लास ऑफ हम साइन टी अपॉन टी निकालेंगे, रिवर्स ऑर्डर में चल रहे हैं, ये निकाला फिर ये निकालेंगे और इससे ये निकालेंगे। तो Laplace of sine t upon t के लिए क्या फार्मूला होता है, साइन टी अपॉन टी के लाप्लास का भी डिस्कस किया था कि अपॉन में टी है तो ऐसे फंक्शन का लाप्लास होता है P to infinity f x d x. Integral P to infinity f x कहाँ से मिलेगा, इस integral में पी को एक्स से रिप्लेस करके, तो ये आएगा one upon x square plus one d x. और one upon x square plus one का इंटीग्रेशन क्या होता है, tan inverse x, limit P से इन्फिनेटिव, लिमिट रखेंगे तो tan inverse infinity minus tan inverse P बनेगा। टेन इनवर्स इन्फिनेटिव कितना होता है, pi by two minus tan inverse P, और pi by two minus tan inverse P को हम क्या लिख सकते हैं, कॉट इनवर्स पी। तो ये वैल्यू आ गई Laplace of sine t upon t की। बट क्वेश्चन में लाप्लास नहीं पूछा है, integral पूछा है, तो इसे हम लाप्लास की डेफिनेशन से अभी डिस्कस किया था। लाप्लास साइन टी को क्या लिख सकते हैं, integral जीरो से इन्फिनेटिव ई की पावर माइनस पी टी, और जब फंक्शन लाप्लास में लिखा है यानी कि sine t upon t d t, और इसकी वैल्यू है हमारी कॉट इनवर्स पी। अब क्वेश्चन के हिसाब से देखेंगे ये integral निकल कर आ चुका है, पर क्वेश्चन ये integral चाह रहा है, तो इसमें हमारे पास सेम वैल्यू ये बन रही है, बस कमी क्या है, ई की पावर माइनस टी है और यहाँ ई की पावर माइनस पी टी है। तो अगर माइनस टी बनाना है तो पी को क्या रिप्लेस कर दें, वन, तो putting p equal to one, तो जैसे ही पी इक्वल टू वन रखेंगे ये आपका बनेगा जीरो से इन्फिनेटिव ई की power minus t sine t upon t d t, और ये बनेगा कॉट इनवर्स वन। और कॉट की वैल्यू, कॉट इनवर्स वन का मतलब कॉट की वैल्यू वन कितने एंगल पर होती है, पाई बाय फोर पर, तो ये इसका आंसर है। ठीक है स्टूडेंट, अब ये लास्ट क्वेश्चन आपका बचा है, इसको होमवर्क में आपको करना है, ये आपका होमवर्क है। ठीक है, आप इसमें ध्यान रखिएगा कि क्लू भी मैं बता दे रहा हूँ, integral निकालना है यूजिंग laplace transform, तो laplace transform का यूज़ करते हुए निकालना है, दैट मीन्स आपको integral नहीं सॉल्व करना है, लाप्लास निकालना है। उसके लिए क्या करेंगे, अभी बताया, इस पूरे का लाप्लास नहीं निकालना, इसको छोड़ देंगे क्योंकि यही की पावर टोटल के इंटू में लाप्लास पूरे का निकाल लेंगे, बाकी बचेगा। और उसके बाद लास्ट में लाप्लास को जब integral में कन्वर्ट करेंगे तो पी की जगह पर थ्री रख देंगे, इस लाप्लास की वैल्यू आ जाएगी। इसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ, आंसर इसका आएगा थ्री बाई फिफ्टी। ठीक है, तो ये होमवर्क में आपको क्वेश्चन करना है। आज की वीडियो में इतना ही, बाकी फिर नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे।